नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका अपना दोस्त nandan और आप देख रहे हैं C N D C by nandan। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि stabilizer, जैसे automatic stabilizer होती है उसके अंदर 90 वोल्ट की कोई लूप नहीं होती, बावजूद वो stabilizer 90 वोल्ट से कैसे काम करती है। मैंने पिछली वीडियोस के अंदर आप लोगों को एक चार्ट दिखाई थी और इस चार्ट के अंदर मैंने आप लोगों को दिखाई हुई थी कि रिले की पोजीशन क्या होती है जबकि इनपुट वोल्टेज, अ, किस पोजीशन में होती है, तो आपकी कौन सी रिले ऑन और कौन सी रिले ऑफ होती है। उसके अकॉर्डिंग आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि इनपुट वोल्टेज, इनपुट सप्लाई किस लूप के ऊपर जा रही होती है और आउटपुट वोल्टेज किस, अ, पोल से आपकी बाहर निकल रही होती है ट्रांसफार्मर के। तो इसे मैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के साथ बने रहें, इस वीडियो को अंत तक देखें। मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो के अंत तक आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि पिछली वीडियोस के अंदर मैंने आप लोगों को ये चार्ट दिखाई हुई थी कि इनपुट वोल्टेज जैसे 105 होती है तो first relay, second relay, third relay तीनों की तीनों ऑफ होती है। फिर से 110 वोल्ट होती है तो पहली रिले ऑफ होती है, दूसरी रिले ऑफ और तीसरी ऑन होती है। इस हिसाब से इनपुट वोल्टेज कितनी होती है तो हमें आउटपुट वोल्टेज कितनी मिलती है और कौन सी रिले ऑन होती है और कौन सी रिले ऑफ होती है। एक्चुअल में मैंने सारी की सारी आउटपुट 200 से 240 के बीच दिखाया है और ये ऐसे ही आपको 200 से 240 के बीच देखने को मिलती है। आज की इस वीडियो में खासकर मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि, अ, जो रिले की पोजीशन के हिसाब से किस, अ, मतलब ट्रांसफार्मर के किस लूप के ऊपर हमारी इनपुट वोल्टेज जा रही होती है और कहाँ से आउटपुट हो रही होती है। stabilizer के अंदर 90 वोल्ट की लूप ना होने के बावजूद भी stabilizer कैसे 90 वोल्ट से काम करती है। दोस्तों, जैसा कि मैं आपको बताऊं कि माइक्रो कंट्रोलर जो 5 step होती है, मैं उसके बारे में आप लोगों से बात कर रहा हूं। तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे 1 2 3 4 5 और 6, यहाँ पे हमने 6 step दिखाया है, जिसमें कि 105 वोल्ट जब इनपुट सप्लाई होती है 105 वोल्ट तक, तो वहाँ पे सारी की सारी रिले ऑफ होती है, इसलिए हम इसे step में काउंट नहीं करते हैं, ठीक है। और इसके बाद से हम step काउंट करते हैं, जैसे 1 2 3 4 और 5, ठीक है। तो इस हिसाब से हम इस step में काउंट करते हैं, ठीक है। तो जैसे कि मैं आपको बता दूं कि जब आपकी जो ये step है, इसमें मैं 6 ट्रांसफार्मर मैंने बनाया हुआ है, जैसा कि देख सकते हैं 1 2 3 4 5 और 6। मैंने सारी की सारी step को समझाने के लिए ये सारी की सारी ट्रांसफार्मर बनाई है। और ट्रांसफार्मर की पहली लूप 138 वोल्ट है, दूसरी 206, तीसरी 246, चौथी 291 और पांचवी 300, ठीक है। तो जब कि सारी की सारी रिले ऑफ होती है 105 वोल्ट तक, तो वहाँ पे सारी की सारी रिले ऑफ होती है। उस कंडीशन में अगर आप रिले के पोजीशन को देखेंगे तो इस 138 वाले लूप के ऊपर इनपुट हो, सप्लाई हो रही होती है और आउटपुट 300 वाले से निकल रही होती है। ये कैसे होता है?
तो एक्चुअल में 138 वाले लूप के ऊपर जब हम 90 वोल्ट की सप्लाई करते हैं तो यहाँ पे आउटपुट के लिए 300 वाले लूप से हमारी लाइन बाहर निकलती है, तो हमें 300 वोल्ट तो चाहिए नहीं होता है। तो एक्चुअल में होता है ये कि इस 138 के ऊपर मैं 90 वोल्ट डाल रहा हूँ तो जितनी परसेंट मैं डिक्रीज वोल्टेज इसके अंदर डाल रहा हूँ उतनी ही परसेंटेज यहाँ से डिक्रीज होकर हमें यहाँ पे 200 से 240 वोल्ट देखने को मिल जाती है। यानी कि 90 वोल्ट की लूप यहाँ पे है नहीं, लेकिन यहाँ पे आउटपुट हम 300 से ले रहे हैं, इसलिए यहाँ पर 138 पे हम तीन नब्बे वोल्ट की सप्लाई देते हैं तो यहाँ पर वोल्टेज घट कर मिलती है, तो 200 से 240 के बीच आपको देखने को मिल जाती है। अब यहाँ से हम step काउंट करेंगे, ये step वन, ये step टू, ये step थ्री, फोर और फाइव, ये पांचों की पांचों step है। जैसा कि आप सबको बता दूं, सारी ट्रांसफार्मर के ऊपर इनपुट और आउटपुट हमने यहाँ पे ज़ीरो वाले लूप के ऊपर लगा रखा है। हर एक stabilizer में, चाहे वो मैनुअल हो ऑटोमेटिक हो, सबकी सप्लाई जो इनपुट आउटपुट की एक सप्लाई होती है वो ट्रांसफार्मर के ज़ीरो के ऊपर होती है। ठीक है, तो फर्स्ट step की बात की जाए यहाँ पर, जबकि इनपुट वोल्टेज 110 वोल्ट रहती है उस वक्त पहली रिले ऑफ रहती है, दूसरी ऑफ रहती है और तीसरी रिले ऑन रहती है। इस कंडीशन में इनपुट सप्लाई हमारी जा रही होती है 138 वोल्ट वाले लूप के ऊपर और आउटपुट हमें मिल रही होती है यहाँ से दो सौ छियानवे वाले लूप से, सॉरी 246 वाले लूप से यहाँ से हमें आउटपुट निकल रही होती है। अगर आप रिले के पोजीशन को देखेंगे गौर से तो आपको इनपुट सप्लाई 138 पे दिखेगी और आउटपुट 246 पे दिखेगी। यहाँ पे सप्लाई 110 वोल्ट हो रही है और यहाँ पे ये लूप 246 वोल्ट के आसपास है, तो यहाँ पर भी आपको 200 से 240 वोल्ट देखने को मिल जाती है। ठीक है, अब दोस्तों तीसरी step की बात की जाए तो तीसरी step के अंदर हमारी इनपुट सप्लाई हो रही होती है 206 पे, ठीक है, और हमारी जो आउटपुट है, हमारी आउटपुट निकल रही होती है 300 वोल्ट वाले लूप के साथ। तो एक्चुअल में जब 140 वोल्ट, ये हमारी सेकंड step है, सेकंड step में इनपुट वोल्टेज होती है 140 और दे रहे होते हैं कितने पे, 206 पे। तो जितनी परसेंट यहाँ पर हम डिक्रीज वोल्टेज डालते हैं वैसे ही यहाँ से हमें डिक्रीज वोल्टेज 200 से 240 वोल्ट के आसपास देखने को मिल जाती है। ठीक है, अब हम थर्ड step की बात करें, थर्ड, थर्ड step में 170 वोल्ट हमारी इनपुट होती है। वैसे कंडीशन में हमारी जो इनपुट सप्लाई है वो हम यहाँ से कर रहे होते हैं इनपुट सप्लाई, और आउटपुट हमें यहाँ से देखने को मिलती है। तो अब इनपुट सप्लाई हम कितनी दे रहे हैं थर्ड step में, 170 वोल्ट, लूप कितनी है 206 और आउटपुट ले रहे हैं 246 से, तो यहाँ भी हमें 200 से 240 वोल्ट देखने को मिल जाती है। ठीक है, अब दोस्तों हम फोर्थ step की बात करते हैं। फोर्थ step के अंदर हम इनपुट सप्लाई कर रहे होते हैं दो सौ इक्यानवे पे, और आउटपुट हमें मिल रही होती है 300 वाले लूप के साथ। तो इस कंडीशन में क्या होती है फोर्थ step में, जबकि वोल्टेज होती है 200 वोल्ट, ठीक है। तो हम इनपुट डाल रहे होते हैं दो सौ इक्यानवे पे और आउटपुट हमें मिल रही होती है 300 से, ठीक है। तो इसके अंदर हम वोल्टेज डाल रहे होते हैं उस वक्त 200, तो यहाँ पे 300 वाले लूप से फिर से हमें 200 से 240 वोल्ट देखने को मिल जाता है। अब फिफ्थ step की बात की जाए तो फिफ्थ step में क्या होता है कि हमारी इनपुट सप्लाई हो रही होती है दो सौ इक्यानवे से, ठीक है, और आउटपुट निकल रही होती है 246 वाले लूप के साथ। अगर आप रिले के पोजीशन को देखेंगे तो इस वक्त हमारी फिफ्थ step काम कर रही होती है, 240 वोल्ट इनपुट सप्लाई हम दे रहे होते हैं दो सौ इक्यानवे पे और आउटपुट हमें 246 से मिल रही होती है। तो इस हिसाब से दो सौ इक्यानवे वाले लूप पे चूंकि हमारी stabilizer 90 से लेकर 280 वोल्ट के बीच काम करने वाली होती है, तो इस हिसाब से क्या होता है कि यहाँ पर इनपुट 200 से, सॉरी 250 से लेके 280 तक ये लूप हमारी सरवाइव कर लेगी, क्योंकि ये दो सौ इक्यानवे वाली, दो सौ इक्यानवे वाली लूप है और यहाँ पे आउटपुट हमें 246 वोल्ट वाले लूप से मिल रही होती है। तो यहाँ भी वोल्टेज की जो कुछ परसेंटेज है वो माइनस होकर यहाँ भी हमें 200 से 240 वोल्ट देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से 5 step माइक्रो कंट्रोलर में का किस लूप के ऊपर इनपुट वोल्टेज और किस वोल्टेज, किस लूप के ऊपर आउटपुट वोल्टेज निकल रही होती है, एक एक step के हिसाब से मैंने आप लोगों को बताया है। अगर आगे आप लोगों की रिक्वेस्ट रहेगी तो मैं इसे कंप्लीट रिले के कनेक्शन के साथ मैं एक एक पेज में एक एक step बनाकर भी आप लोगों को दिखा दूंगा। तो अगर आप उस वीडियो के लिए इंटरेस्टेड हैं तो कमेंट सेक्शन के अंदर हमें ज़रूर बताएं। अगर दोस्तों हमारी ये वीडियो पसंद आई तो लाइक का बटन ज़रूर से दबाएँ और अगर आप stabilizer और रेफ्रिजरेटर की कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर हमारे इंस्टीट्यूट की एड्रेस और फ़ोन नंबर मिलेगी, आप डायरेक्टली वहां पे हमसे बात करके हमारे इंस्टीट्यूट को ज्वाइन कर सकते हैं। तो फिलहाल की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियोज़ में, तब तक अपना अपनों का खूब ख्याल रखिए। Bye bye.